नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में इन दिनों दावते इफ्तार का सियासी जलसा चल रहा है। जी हाँ, जलसा इसलिए क्योंकि आए दिन किसी न किसी राजनीतिक दल का दावते इफ्तार हो रहा है और आज राष्ट्रीय जनता दल का दावते इफ्तार है। bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की ओर से राबड़ी आवास में यह दावते इफ्तार की पार्टी रखी गई है और इसमें bihar के तमाम सियासी दलों को आमंत्रित किया गया है। कहा जा रहा है कि इसमें उपेंद्र कुशवाहा को भी आमंत्रित किया गया है और हमारे पास जो रिपोर्ट है उसके अनुसार पुख्ता तौर पर यह सच बातें हैं कि उपेंद्र कुशवाहा को भी तेजस्वी यादव ने इफ्तार पार्टी में आमंत्रित किया है, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा तेजस्वी के इफ्तार पार्टी में नहीं जा रहे हैं। जी हाँ, शाम जो तेजस्वी यादव के द्वारा इफ्तार पार्टी राबड़ी आवास पे रखी गई है उसमें उपेंद्र कुशवाहा नहीं जाएंगे। उपेंद्र कुशवाहा नहीं जाएंगे तो इसे bihar के राजनीतिक तौर पर अगर हम देखें तो एक बड़ी खबर है, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा वह शख्स हैं जिन्होंने bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार से केवल इस बिना पर अपना रिश्ता तोड़ लिया क्योंकि Nitish कुमार ने लालू यादव की पार्टी राजद से हाथ मिला लिया था और उपेंद्र कुशवाहा ने सार्वजनिक तौर पर Nitish के इस फैसले का न सिर्फ विरोध किया बल्कि उन्होंने जदयू छोड़ करके एक अलग राजनीतिक दल का भी गठन कर लिया है। और इन सब के बीच अब दावत इफ्तार के भी है तो उसमें जब तेजस्वी यादव ने अपनी इफ्तार पार्टी में उपेंद्र कुशवाहा को आमंत्रित किया है तो उपेंद्र कुशवाहा आज उनकी दावत इफ्तार की पार्टी में नहीं जा रहे हैं। यह तय है कि वे उनकी दावत में शामिल नहीं होंगे। इफ्तार पार्टी में कई चेहरे दिखेंगे, लेकिन जिस चेहरे पर सबकी नज़र बनी हुई थी वे उपेंद्र कुशवाहा इस दावत इफ्तार के दौरान वहां नहीं दिखेंगे। दरअसल अगर हम उपेंद्र कुशवाहा, लालू यादव, तेजस्वी यादव और Nitish के रिश्तों की बात करें तो bihar में जब वर्ष 1990 में लालू यादव की सरकार बनी, लालू bihar के प्रथम के मुख्यमंत्री बने, उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में उनकी पत्नी राबड़ी देवी मुख्यमंत्री बनी, तो उसी दौर में bihar में लालू राबड़ी शासनकाल को जंगल राज की उपमा दी गई। उसी दौर में bihar में अपराध की जो कई घटनाएं हुई उसमें लालू राबड़ी शासनकाल में प्रशासन के बेहतर उपयोग का आरोप भी लगा कि उनका उपयोग बेहतर तरीके से नहीं हुआ, जिस वजह से bihar की कानून व्यवस्था बिगड़ती गई और इन सब का नाम दिया गया जंगल राज। उसी दौर में लालू यादव के खिलाफ में Nitish कुमार, उपेंद्र कुशवाहा जैसे कई नेताओं ने मोर्चा खोला और अंततः वर्ष 2005 में bihar में लालू राबड़ी की सरकार चली गई, Nitish bihar के मुख्यमंत्री बने और उपेंद्र कुशवाहा इस दौर में एक बड़े नेता के तौर पर उभरे थे। लेकिन बाद में जब अगस्त 2022 में नीतीश कुमार ने एनडीए का नाता छोड़ करके और राजद से हाथ मिला के bihar में महागठबंधन की सरकार बना ली, तो यह सब उपेंद्र कुशवाहा को नागवार गुजरा। उन्होंने सार्वजनिक रूप से इन बातों को कहा कि नीतीश कुमार ने जंगल राज के मसीहा के लोगों के साथ में हाथ मिला लिया। जिस लालू यादव का विरोध करके Nitish सत्ता की शीर्ष कुर्सी पर पहुंचे, उसी लालू यादव की पार्टी के साथ हाथ मिलाना Nitish के सिद्धांतों को दिखाता है कि वे कैसे एक सिद्धांत विहीन राजनेता हैं। इतना ही नहीं, कई तरीके के आरोप लगाते हुए उपेंद्र कुशवाहा ने लालू राबड़ी परिवार को भ्रष्टाचार का जनक बताया, भ्रष्टाचार के खलनायक के रूप में पेश किया और इनकी सरकारों को जंगल राज कहा। और इन सब के बीच जब अब आज दावते इफ्तार का दौर चल रहा है तो उसमें उपेंद्र कुशवाहा को तेजस्वी यादव की पार्टी राजद के द्वारा आमंत्रित किया गया, लेकिन हमारे पास जो पुख्ता सूचना है उसके अनुसार उपेंद्र कुशवाहा वहां नहीं जा रहे हैं और माना जा रहा है कि उनके नहीं जाने के पीछे भी मूल वजह यही है कि उपेंद्र कुशवाहा ने जिस तरीके से पिछले कुछ महीनों के दौरान लगातार मुखर होकर के लालू और नीतीश कुमार का विरोध किया है, उस वजह से वे वहां नहीं जा रहे हैं। चूँकि आज की जो दावत इफ्तार है इसमें लालू यादव की पत्नी राबड़ी देवी के घर पर हो रहे इस इफ्तार पार्टी में bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी जाएंगे, तो ऐसे में यह संभावना बन रही थी कि अगर उपेंद्र कुशवाहा वहां पहुंचते हैं तो दोनों का आमना सामना हो सकता है। इस माना जा रहा है कि इस आमने सामने से बचने के लिए भी उपेंद्र कुशवाहा ने अब वहां नहीं जाने का फैसला लिया है। और साथ ही साथ जिस तरीके से उन्होंने पिछले कई महीनों से लगातार Nitish और लालू पर हमलावर होकर कई प्रकार के आरोप लगाए हैं, तो उन सब के बीच उनके रिश्ते इतने मधुर नहीं हैं कि वे इफ्तार में जा कर के वहाँ कई प्रकार के खजूर, फल, मेवे और मिठाइयाँ चखें। इसीलिए वहाँ से जाने के बदले उपेंद्र कुशवाहा ने इस इफ्तार पार्टी से दूरी बनाने की योजना बनाई है ताकि वहाँ वो ना जाएं और उनका नीतीश कुमार से भी आमना सामना ना हो और ना ही वे जिस सिद्धांत विहीन राजनीति के आरोप Nitish पर लगाते हैं उसमें उनके उनके आमने सामने में कोई बात सामने आए। तो यह सबसे बड़ी खबर है कि आज की इफ्तार पार्टी में उपेंद्र कुशवाहा सार्वजनिक रूप से एक बार फिर से नीतीश कुमार के साथ आमना सामना नहीं करेंगे और साथ ही साथ वे लालू और उनके परिवार के लोगों से जो दूरी बनाने की बात करते रहे हैं, आज एक बार फिर से उसी दूरी को बरकरार रखते हुए वे इफ्तार पार्टी से दूर रहेंगे।